Hello friends, welcome to kredoz IAS. मैं शिवम पांडे। जैसा कि आप लोग बहुत दिनों से परेशान थे इस बात को लेकर कि क्या 27 अक्टूबर को एग्जाम होने वाला है, इस बात से बहुत सारे स्टूडेंट्स की पढ़ाई डिस्टर्ब हो चुकी थी। सही समय पे नोटिफिकेशन न निकलने की वजह से लड़के बहुत ही कंफ्यूजन की स्थिति में थे। तो अब आपको बता दें कि इससे रिलेटेड एक नोटिफिकेशन आयोग ने जारी किया है, जिसमें कुछ चीज़ें बताई गई हैं। इस नोटिफिकेशन को हम लोग डायरेक्ट पढ़ेंगे और डायरेक्ट देखेंगे कि क्या कहने की कोशिश की जा रही है। देखिए, यहाँ पे एक नोटिफिकेशन है जिसको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव जी हैं प्रेषित कर रहे हैं। जितने भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं यूपी के, उनके लिए ये इंफॉर्मेशन दिया गया है। विषय इसका क्या है कि सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2024, यानी जो आपका यूपीपीसीएस prelims का एग्जाम है, उसके आयोजन हेतु जो सात आयोजन हेतु दिनांक सात व आठ दिसंबर 2024 के लिए परीक्षा केंद्रों की सहमति पत्र उपलब्ध कराए जाने के संदर्भ में। ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन परीक्षा केंद्रों की उपलब्धि के लिए बात आई है, लेकिन इससे क्या स्पष्ट होता है ये आगे वाले लाइन में आपको पता चल जाएगा। महोदय, उपयुक्त विषय के संबंध में मुझे यह अवगत करने का निर्देश कराने का निर्देश हुआ है कि प्रश्नगत परीक्षा जो सब दिनांक 26 व 27 अक्टूबर को प्रस्तावित थी, उक्त परीक्षा अपरिहार्य कारणों से, याद रखिएगा यहाँ पे ये चीज देखिए, अपरिहार्य कारणों से दिसंबर सात व आठ दिसंबर 2024 साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे एएम व दूसरी पाली की परीक्षा ढाई से साढ़े चार पीएम के बीच में आयोजित कराने का निर्णय किया गया है। तो इससे क्या स्पष्ट होता है? इससे ये स्पष्ट होता है कि आपकी जो परीक्षा सत्ताईस अक्टूबर को होनी थी अब वो टल चुकी है और ये एग्जाम नए रूप से प्रस्तावित है सात से आठ दिसंबर के बीच में, यानी दो डेट प्रस्तावित हो रही है। तो इससे क्या हम लोग अनुमान लगा सकते हैं कि हो सकता है कि अब एग्जाम अलग अलग सेट में हो, यानी चार सेट में जो बात कर, हो रही थी कराने की वैसे ही कराया जाए और नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया भी उसमें क्या होगी, ऑब्वियसली होगी। तो इसके क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, क्या संभावनाएं हो सकते हैं, इन सभी विषयों पर चर्चा करेंगे। चलिए तो देख लेते हैं इसके क्या कॉम्प्लिकेशन है, इससे रिलेटेड क्या चीजें हो सकती हैं। देखिए, यूपीपीसीएस की अगर हम बात करें तो यूपीपीसीएस आपका प्रस्तावित था सत्रह मार्च, सत्रह मार्च से ये कहाँ चला गया, सत्ताईस अक्टूबर को डेट। अब नया जो डेट प्रस्तावित है वो आपका सत्ताईस अक्टूबर से सीधे चला गया है कहाँ पे, आपके सात दिसंबर और आठ दिसंबर।
ये नया प्रस्तावित डेट है। इस पर केंद्र अगर मिल जाएंगे सही तरीके से, सही समय पे सब चीज़ें सब सूटेबल रहेंगी तो सात और आठ दिसंबर को आपके एग्जाम करा लिए जाएंगे, ऐसा संभावना है। लेकिन अगर सब चीज़ें फेवर में नहीं रही तो क्या होने की संभावना है, इसके विषय में बात कर लेते हैं। जैसे अगर सात और आठ दिसंबर के एग्जाम हो गए, सात और आठ दिसंबर को अगर एग्जाम हुआ तो उस केस में ये चीज़ तो कंफर्म है कि दो डेट की बात हो रही है। तो अभी इस बात को लेकर आयोग सीरियस है कि एक दिन अब परीक्षा नहीं होगा यूपीपीसीएस का। इससे क्या स्पष्ट होता है कि एक दिन में परीक्षा नहीं कराई जाएगी। और इससे यह भी स्पष्ट होता है कि अब जो बात चल रही थी कि आयोग अलग-अलग सेट बनाएगा पेपर का, तो चार सेट की बात हो रही है और इस चार सेट में सेट को बनाने के लिए कुछ संशोधन की आवश्यकता पड़ेगी नियमावली में, और उसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार कुछ अध्यादेश लाकर तुरंत उसको नए नियमावली में संशोधन करके इसको दो पालियों में दो डेट को कराने के लिए प्रस्तावित कर रही है, इस एग्जाम को प्रस्तावित कर रही है। ये पूरी क्या है, कोशिश की जा रही है सरकार की तरफ से। तो इसलिए आप लोग इस नए पैटर्न के लिए आप लोगों को माइंडसेट बनाना पड़ेगा, तैयार होना पड़ेगा। हो सकता है कि अलग-अलग पालियों में पेपर का स्टैंडर्ड्स अलग हो, उसमें कुछ समस्याएं भी आएंगी लड़कों, किसी का इजी होगा और किसी का कठिन होगा। तो इस केस में नॉर्मलाइजेशन होगा और उसके लिए जितनी भी प्रक्रिया फॉलो की जाती है वो की जाएंगे, उसके लिए नए कानून बनाए जा रहे हैं। अगर सात दिसंबर आठ दिसंबर से पहले पहले सभी चीज़ें कंफर्म हो गई, उस केस में आप मान के चलिए सात आठ दिसंबर को आपका एग्जाम हो जाएगा। लेकिन अगर यदि ये चीज़ें सेंटर्स जो अवेलेबल कराने की बात की जा रही है, सेंटर्स उस समय तक अवेलेबल नहीं हुआ, उस केस में ये एग्जाम कब डेट को जा सकता है? उस केस में ये एग्जाम आपका सीधे सीधे मार्च और अप्रैल में जा सकता है। सीधे सीधे न्यू जो अगर हम बात करें संभावना तो मार्च और अप्रैल की। लेकिन एक चीज मैं आपको बहुत ही बहुत ही श्योरिटी और बहुत ही कह सकते हैं कि जोर देकर कहना चाहूंगा कि ये जो एग्जाम है सात व आठ दिसंबर को पूरी संभावना है कि करा ली जाए, क्योंकि सरकार इसके लिए बहुत सीरियस है। सरकार ने ये कहा है कि आप अपने जितने भी प्रशासनिक मशीनरी है, सेंटर्स को, प्रशासनिक मशीनरी को ये निर्देश दिया है कि सात व आठ दिसंबर को एग्जाम कराने के लिए जितनी भी प्रतिबद्धताएं हैं उसको फॉलो की जाए और उसको कराने के लिए पूरी कोशिश की जाए और इसके लिए जल्दी से जल्दी प्रस्ताव लाकर संशोधन को क्या किया जाएगा, जो संशोधन आवश्यक है वो किया जाएगा। तो आप लोग अब किसी प्रकार का माइंडसेट माइंड में मत रखिएगा भैया कि अब एग्जाम टलेगा, मार्च अप्रैल में जाएगा। सात व आठ दिसंबर को अपना एग्जाम एक्यूरेट मान के चलिए। एक महीने का समय आपको मिल गया है, एक अवसर है आप लोगों के लिए जिसकी तैयारी ठीक से नहीं हुई थी प्रीलिम्स की।
उसके पास एक अवसर है शानदार तरीके से फिर से बैक करने का, बाउंस बैक करके अपने आप को फिर से इस तरीके से बनाइए, इस तरीके से अपने एग्जाम के लेवल को ले जाइए ताकि आप एग्जाम को श्योर शॉट में कंफर्म कर सके कि इस बार मेरा एग्जाम प्रीलिम्स का होना ही होना है। ठीक है, तो ये एग्जाम हो गया आपका यूपीपीसीएस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। लेकिन अगर हम बात करें आरओआरओ से संबंधित, तो आरओआरओ से संबंधित अभी नोटिफिकेशन कुछ आया नहीं है। अभी बाईस, बाईस को, बाईस तेईस दिसंबर को जो प्रस्तावित है एग्जाम, वही डेट चल रहा है। अगर ये एग्जाम सात आठ दिसंबर को होता है तो बाईस तेईस दिसंबर को जो एग्जाम है उसकी संभावना थोड़ा कम रहेगी, लेकिन उसका जो भी होगा संभावना वो आगे हम लोग नोटिफिकेशन में देखेंगे। अभी नोटिफिकेशन में उससे रिलेटेड कोई चीज़ें नहीं आई है, तो हम बीस, बाईस तेईस जो दिसंबर डेट दिया गया है उसी डेट को मान के, दिसंबर वाले जो डेट को मान के यू, यूपी आर ओ आर ओ का एग्जाम की तैयारी करेंगे। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं अब हमारी संस्था इसके लिए क्या कर रही है। अब आपके पास समय मिल गया है अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो इसके लिए एक क्रैश कोर्स चलेगा, आप देखेंगे इससे जुड़ सकते हैं। फाउंडेशन कोर्स यूपीपीसीएस का चल रहा है, उसको आप ले सकते हैं। 2025 की अगर तैयारी कर रहे हैं यूपीपीसीएस का, उसका कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक संपूर्ण टीम के साथ आपको सभी विषयों की स्पेसिफिक मार्गदर्शन इसमें मिलने वाले हैं। इसमें आप देखेंगे R O R O, B O, high court सभी चीज़ें हमारे यहाँ यूपी kredoz ias की टीम आपको प्रोवाइड करा रही है। इससे जुड़कर अपनी तैयारी को आप मजबूत कर सकते हैं। ठीक है, और हम सबसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि एग्जाम एक महीना मान के चलिए कि एक महीना एग्जाम सिर्फ टला है, बहुत खुश होने की जरूरत नहीं है, अब जरूरत है डेडिकेट होकर पढ़ाई करने की। तो सभी हमारे प्यारे मित्रों को रामनवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं और दशहरा की पूर्व शुभकामनाएं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।